एज ए रिटेल इन्वेस्टर जब भी हम mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पर्टिकुलर जिस भी डेट में हमने इन्वेस्टमेंट किया किसी एक एएमसी के किसी एक mutual fund में, तो उस डेट के NAV के हिसाब से, जिसे आप नेट एसेट वैल्यू बोलते हैं, हमें यूनिट्स अलॉट कर दिए जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने अपना इन्वेस्टमेंट किया कुछ रुपए का, ठीक है, कुछ रुपए का आपने इन्वेस्टमेंट किया, तो उस दिन जिस दिन आपने इन्वेस्टमेंट किया उस दिन के NAV यानी नेट एसेट वैल्यू से डिवाइड करेंगे तो हमें टोटल यूनिट्स कितना मिलेगा ये पता चल जाएगा। अब ये यूनिट हमारे पास आ चुके हैं और इन इस यूनिट को हम अपने टाइम होराइजन के हिसाब से होल्ड करके रखते हैं। और पर्टिकुलर किसी एक दिन जब भी हमें लगता है कि मार्केट ऑल टाइम हाई पर है या फिर जब हमें पैसे की जरूरत पड़ती है, तो हम इसी यूनिट को सेल आउट करते हैं और अपने पैसे को रिडीम करते हैं। अब जब यूनिट सेल आउट होगा तो जितना भी यूनिट हम सेल आउट करेंगे, जितना भी पैसा निकालना चाहेंगे, उस दिन जिस दिन हम पैसा निकाल रहे हैं, रिडीम कर रहे हैं, उस दिन के NAV से मल्टीप्लाई करके जो भी अमाउंट आएगा वो हमारे बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। अब जब हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस दिन भी NAV का बहुत बड़ा रोल है यूनिट्स अलॉट करने में, और जब हम पैसा रिडीम कर रहे हैं उस दिन भी NAV का बहुत बड़ा रोल है कितना पैसा हमारे बैंक अकाउंट में आएगा ये डिसाइड करने के संदर्भ में। अब एज ए रिटेल इन्वेस्टर जब हम पहली बार इन्वेस्टमेंट करते हैं तो NAV को रेट को लेकर के बहुत ज़्यादा हमारे मन में कंफ्यूजन रहता है, क्योंकि एक ही कैटेगरी के अलग-अलग एएमसी के एक ही कैटेगरी के mutual fund में, जैसे अगर मैं मिड कैप कैटेगरी ले रहा हूं तो मिड कैप कैटेगरी में अगर आप देखेंगे तो निपॉन का ग्रोथ फंड भी है, और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो मोतीलाल ओसवाल का मिड कैप कैटेगरी फंड भी है। दोनों के NAV में देखेंगे तो जमीन आसमान का अंतर है। अगर आप स्मॉल कैटेगरी लेते हैं तो निपॉन स्मॉल कैप कैटेगरी को देख लीजिए और क्वांट स्मॉल कैप कैटेगरी को देख लीजिए, दोनों में जमीन आसमान का अंतर है, जबकि दोनों का अगर आप देखेंगे कैटेगरी सेम है। इसके अलावा आपके मन में अगर ये डाउट आ रहा है कि अगर लॉन्च डेट बहुत अंतर हो दोनों में, जब एक mutual fund लॉन्च हुआ उसके बाद से सालों के बाद दूसरा mutual fund लॉन्च हो रहा है, इसकी वजह से NAV में अंतर होगा, तो मैं आपके सामने एक एग्जांपल प्रस्तुत करता हूं। आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, निपॉन इंडिया स्मॉल कैप और क्वांट स्मॉल कैप दोनों का जो लॉन्च डेट है, निपॉन इंडिया का 31 दिसंबर 2012 है और क्वांट स्मॉल कैप का 7 जनवरी 2013 है। यानी सिर्फ एक वीक का दोनों के बीच में अंतर है, सिर्फ एक हफ्ते का, सिर्फ 7 दिन का अंतर है। और अगर मैं NAV दिखाऊं तो क्वांट का जो NAV है वो दो सौ अंठानवे रुपये का है, वहीं पर निपॉन इंडिया का जो NAV है वो है दो सौ एक रुपये का। यानी कि 50% अगर आप देखें तो 50% जो NAV है वो ज़्यादा है क्वांट का, केवल 7 दिन के अंदर में। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? क्यों एक सेम डेट में, लगभग सेम डेट में लॉन्च हुए जो mutual fund है उसमें NAV के बीच में इतना बड़ा गैप क्यों है? क्योंकि जब भी कोई mutual fund लॉन्च होता है तो पहले वो NFO के तौर पर लॉन्च होता है, यानी न्यू फंड ऑफरिंग, और जितने भी mutual fund NFO के तौर पर लॉन्च होंगे उनका बेस प्राइस हमेशा 10 रहता है। यानी निपॉन इंडिया भी 10 रुपये में लॉन्च हुआ होगा और क्वांट स्मॉल कैप भी 10 रुपये में ही लॉन्च हुआ होगा। ध्यान से सुनिएगा।
तो केवल सात दिन के गैप के अंदर में ही इनका रेट दो पहुँच गया और इनका रेट 201 कैसे पहुँच गया। इसके अलावा जब आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हाई NAV वाला आपके लिए अच्छा होता है या फिर लो NAV वाला आपके लिए अच्छा होता है। लॉन्ग टर्म में किससे आप ज़्यादा return बना पाएंगे, ऐसे तमाम प्रश्नों का जवाब इस Video में ढूंढने की कोशिश करेंगे। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले बात करेंगे कि NAV में इतना बड़ा गैप आ कैसे जाता है अगर सेम डेट में भी लॉन्च हो रहा है तो भी। देखिए, NAV को निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। नेट एसेट वैल्यू जो कैलकुलेट होती है उसके लिए टोटल एवीएम हमें पता होना चाहिए और उस एएमसी के ऊपर कितनी लाइबिलिटीज है और टोटल नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड करेंगे तो हमें NAV का पता चल जाएगा। अब मान लीजिए कि कोई एक एएमसी है जो कि पर्टिकुलर किसी mutual fund में अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया और उन्होंने जो पोर्टफोलियो बना रखा है, मान लीजिए कि 50 स्टॉक्स में वो अपना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो भी आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं वो 50 स्टॉक में जा रहा है, तो ये 50 स्टॉक का जैसे परफॉर्मेंस होगा उसके हिसाब से टोटल एवीएम में भी परिवर्तन होगा। जैसे मान लीजिए कि एक सेम कैटेगरी के दो फंड है, सेम कैटेगरी के दो फंड है, मान लीजिए यहाँ पर मैं सिर्फ एग्जांपल के लिए ले रहा हूँ, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। मान लीजिए एक निपॉन एएमसी का है और एक मान लीजिए मोतीलाल का है, ठीक है, मोतीलाल का है। तो यहाँ पर मान लीजिए 50 स्टॉक्स हैं और यहाँ पर मान लीजिए 40 स्टॉक्स हैं, ठीक है। अब ये 50 स्टॉक्स जो हैं वो मान लीजिए कि सारे मोमेंटम में थे, यानी सारे अच्छा return बना करके देंगे, और ये जो 40 स्टॉक था मोतीलाल का वो एवरेज मोमेंटम में था, यानी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में या फिर पर्टिकुलर किसी डे में, पर्टिकुलर किसी मंथ में, ठीक है। तो जब ये पचासों स्टॉक चल रहे हैं तो जाहिर सी बात है इसमें जो पैसा इस निपॉन इंडिया एएमसी के द्वारा डाला गया होगा वो भी तो बढ़ रहा होगा, क्योंकि जैसे जैसे शेयर का प्राइस बढ़ेगा वैसे वैसे उसमें इन्वेस्ट किया हुआ पैसा भी बढ़ेगा। अब ये टोटल एवीएम क्या है, जो हमारा पैसा है, जो हमारा पैसा लगा हुआ है, जिसकी आज के डेट में करंट वैल्यू है, वही तो हमारा टोटल एवीएम है। तो टोटल एवीएम इस निपॉन इंडिया का बढ़ जाएगा क्योंकि ये सारे स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म कर रहे होंगे। वहीं पर मोतीलाल ओसवाल में अगर मान लीजिए, ये सिर्फ एग्जांपल मैं दे रहा हूं, मान लीजिए 30 स्टॉक एवरेज return दे रहे हैं और 10 स्टॉक निगेटिव में return दे रहे हैं, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि इनका जो एवीएम है वो इसकी तुलना में कम रहेगा। क्यों? क्योंकि इनका एवीएम इसलिए बढ़ा क्योंकि टोटल पचासों के पचासों स्टॉक्स जो थे वो मोमेंटम में थे, अच्छा return दे रहे थे, जिसकी वजह से जब इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया और आज के शेयर प्राइस में बहुत बड़ा अंतर होगा, जिसकी वजह से अमाउंट लगातार बढ़ता चला गया होगा। और मान लीजिए कि मोतीलाल में 30 स्टॉक जो है वो एवरेज return दे रहे हैं और 10 स्टॉक निगेटिव में है, तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो return इनका काफ़ी कम हो जाएगा। तो इसमें जो इन्वेस्टेड वैल्यू होगा उसका टोटल एवीएम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद से लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं, ध्यान से देखिएगा। किसी भी एएमसी के ऊपर जो उनकी डिविडेंड देना है या फिर जैसे आप I D C W वाला ऑप्शन लेते हैं तो उस कंडीशन में पर कुछ टाइम फ्रेम में आपको डिविडेंड दिया जाता है उस पर्टिकुलर एएमसी के द्वारा, मतलब जो भी आपका return होगा उसमें से कुछ पार्ट निकाल करके आपको दे दिया जाता है। तो ये जो लाइबिलिटीज होती है वो उसी में आती है। इसके अलावा जो आपका एक्सपेंस रेशियो होता है कि मतलब आप साल भर आपका जो फंड मैनेज करने के लिए एएमसी आपसे चार्ज लेती है वो भी आपका लाइबिलिटीज में आता है। इसके अलावा अगर कंपनी की जो भी इंप्लॉयज़ की सैलरी है वो भी लाइबिलिटीज में आते हैं। इसके अलावा कंपनी का कोई लोन वगैरह है तो वो भी सब लाइबिलिटीज़ में आती हैं। तो टोटल एयूएम में से, अब टोटल एयूएम में आपका इक्विटी का भी एक्सपोजर जाएगा, डेट का भी जाएगा, और अगर वो कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट किए हैं वो सब मिला करके, मतलब कि टोटल जहां जहां भी उनका इन्वेस्टमेंट होगा वो टोटल एयूएम में आएगा। और लाइबिलिटीज में जो उनकी देनदारी होगी, चाहे एम्प्लॉयज़ की सैलरी हो गया, लोगों को जो डिविडेंड देना है वो हो गया, बैंक से लोन लिया है वो हो गया, मतलब जो उनकी जिम्मेदारी है देना वो लाइबिलिटीज में आ जाएगा। और टोटल नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर देंगे तो हमें NAV पता चलेगा। अब ये देखिए, ये तीनों जो है वो अलग अलग एएमसी के लिए अलग अलग हो सकती है, यानी तीनों जो है वो वेरिएबल है। तो NAV का रेट हाई कैसे होगा? NAV का रेट हाई तब होगा जब टोटल एयूएम बढ़ेगा और लाइबिलिटीज घटेगा और नंबर ऑफ यूनिट्स जो है वो क्या होगा, वो अगर कम रहेगा, नंबर ऑफ यूनिट अगर कम रहेगा तो क्या होगा, टोटल जो ये फ्रैक्शन है इसकी वैल्यू हाई आ जाएगी। और अगर नंबर ऑफ यूनिट्स का रेट, नंबर ऑफ यूनिट का संख्या अगर बढ़ेगा तो ये संख्या क्या हो जाएगा, ये टोटल NAV नीचे चली जाएगी। ठीक है, इस तरीके से चूंकि तीनों यहाँ पर वेरिएबल हैं और तीनों अलग अलग एएमसी के कंडीशन में अलग अलग हो सकती हैं, इस कंडीशन में NAV तय होता है। किसी mutual fund का NAV जो होता है वो अगर टोटल एयूएम बहुत बड़ा हो गया तो उसका NAV भी बढ़ेगा, अगर उसकी लाइबिलिटीज कम है तो उसका NAV बढ़ेगा, अगर नंबर ऑफ यूनिट्स कम है तो उसका NAV बढ़ेगा। वहीं पर अगर टोटल एयूएम कम हो गया, लाइबिलिटीज बढ़ गई और नंबर ऑफ यूनिट भी बढ़ गए तो उस कंडीशन में उसका NAV घटेगा। यानी ये तीनों वेरिएबल डिसाइड करते हैं कि पर्टिकुलर किसी एक mutual fund का NAV कम होगा या फिर ज़्यादा होगा। ठीक है, अब एज ए रिटेल इन्वेस्टर जब भी हम अपने इन्वेस्टमेंट की जर्नी स्टार्ट करते हैं तो हमें ये लगता है कि NAV जिसका कम है, मान लीजिए जिसका NAV दस रुपया है, हमें ये लगता है कि लॉन्ग टर्म में इसका रेट बढ़ेगा तो हमें बहुत अच्छा return देखने को मिलेगा। वहीं पर जिसका NAV मान लीजिए हज़ार हज़ार रुपया का है तो ये ऑलरेडी प्राइस बढ़ चुका है और लॉन्ग टर्म में हमें अच्छा return नहीं दे सकता है। तो हम ये NAV के रेट के हिसाब से जज करने लगते हैं कि कौन सा हमें return देगा और कौन सा return नहीं देगा, जबकि जो return होता है वो NAV पर डिपेंड करता ही नहीं है। कैसे, चलिए प्रैक्टिकल एग्जांपल के माध्यम से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, एक ही कैटेगरी के स्मॉल कैप कैटेगरी को मैं यहां पर कंपेयर कर रहा हूं। एक निपॉन इंडिया का फंड है और दूसरा क्वांट स्मॉल कैप का फंड है, दोनों स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड है। ठीक है, और यहाँ पर मैं पिछले पाँच साल का इनके परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, पाँच साल में अगर मैं ग्राफ दिखाऊं, आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, जो ब्लू वाली ग्राफ है वो है क्वांट का, उसने पाँच साल में पचास परसेंट का return दिया है और निपॉन इंडिया स्मॉल का ने उनतालीस परसेंट का return दिया है। अब इनके NAV रेट पर चलते हैं। NAV रेट पर अगर मैं आऊँ तो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्वांट का जो NAV इस समय 11 अक्टूबर 2024 के हिसाब से है वो दो सौ अंठानवे रुपये का है। वहीं पर जो निपॉन इंडिया का NAV है वो दो सौ एक रुपये का है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्वांट का जो NAV है वो ज़्यादा है और इसने return भी पाँच साल में ज़्यादा बना करके दिया है निपॉन इंडिया से, ठीक है। वहीं पर अगर मैं मिड कैप कैटेगरी के दो फंड को कंपेयर करूं, पहला निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड और दूसरा Motilal Oswal mid cap fund, और यहां पर भी मैं पिछले पाँच साल का अगर रिकॉर्ड देखूं तो आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा मोतीलाल ओसवाल ने पिछले पाँच साल में जो return दिया है साढ़े पैंतीस परसेंट का और निपॉन इंडिया ने दिया है लगभग साढ़े बत्तीस परसेंट का, तो तीन परसेंट का यहाँ पर ज़्यादा return दे रहा है मोतीलाल ओसवाल। और अगर मैं आपको यहाँ पर इनके NAV को दिखाऊं, आप अपने स्क्रीन पर देख करके NAV चौंक जाएंगे। जो NAV है मोतीलाल ओसवाल का वो है सिर्फ एक सौ तेईस रुपये का। वहीं पर जो निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड का NAV है वो है चार हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये का। आप NAV में देख लीजिए कितना बड़ा गैप है। इसका NAV चार हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये का किसका, निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड का, ये भी मिड कैप कैटेगरी का है। और मोतीलाल ओसवाल का NAV है मात्र एक सौ तेईस रुपये का और ये भी मिड कैप कैटेगरी का ही फंड है। जबकि return के मामले में अगर पाँच साल का return दिखाऊं तो आप अपने स्क्रीन पर देख करके चौंक जाएंगे। देखिए एक साल में भी अगर return के मामले में देखेंगे तो मोतीलाल ओसवाल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है निपॉन ग्रोथ की तुलना में। वहीं पर तीन साल का return भी देख लीजिए निपॉन से ज़्यादा है। और वहीं पर अगर मैं आपको पाँच साल का भी return दिखाऊं तो हर एक टाइम फ्रेम में मोतीलाल ओसवाल का return निपॉन इंडिया से कहीं बेहतर दिख रहा है। जबकि मोतीलाल ओसवाल का जो NAV है वो आपको बहुत कम दिख रहा है, सिर्फ एक सौ तेईस रुपये का, और निपॉन इंडिया का आपको दिख रहा है चार हज़ार से भी ऊपर का इनका NAV दिख रहा है। अब एक बार बात कर लेते हैं कि जब कोई भी mutual fund NFO यानी न्यू फंड ऑफरिंग के तौर पर लॉन्च होता है तो वो फिक्स है कि दस रुपये में भी में ही लॉन्च हुआ होगा। तो निपॉन इंडिया भी दस रुपये में और मोतीलाल ओसवाल भी दस रुपये के NFO से लॉन्च हुआ होगा। तो आखिर ऐसा क्या हो गया कि एक का NAV पैंतालीस सौ अस्सी रुपये का है और दूसरे का सिर्फ एक सौ तेईस रुपये का, जबकि एक सौ तेईस वाला आपको ज़्यादा return बना करके दे रहा है। तो यहाँ पर आपको समझना होगा, देखिए अगर पर्टिकुलर किसी एक फाइनेंशियल ईयर में कोई एक mutual fund बहुत तेज़ी से return दे दे और दूसरा mutual fund average return दे या फिर कम return दे, तो उस कंडीशन में पहले वाले एएमसी का जो mutual fund है उसका NAV का रेट बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। एक एग्जांपल के तौर पर मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर निपॉन इंडिया ग्रोथ का जो NAV है पैंतालीस सौ अस्सी रुपये है, इसका लॉन्च डेट अगर आप देखेंगे तो दिसंबर 2012 का है। वहीं पर अगर मोतीलाल ओसवाल का अगर लॉन्च डेट देखेंगे तो 2014 का है फरवरी में, ठीक है। यानी इनके बीच में लगभग अगर आप देखेंगे तो लगभग एक साल दो महीने तीन महीने का यहाँ पर गैप है, ठीक है, एक साल दो महीने तीन महीने का। अब मान लीजिए कि ये दस रुपये में ये भी लॉन्च हुआ होगा इस डेट में और दस रुपये में ये भी लॉन्च हुआ होगा इस डेट में। अब इन एक साल दो साल एक साल सवा साल पहले जो ये लॉन्च हुआ, मान लीजिए उस फाइनेंशियल ईयर में इसने बहुत अच्छा return दे दिया और स्टार्टिंग के एक साल में ही इसने मान लीजिए कि हंड्रेड परसेंट का return दे दिया। मैं एक हाइपोथेटिकल डेटा ले रहा हूँ। तो जब ये लॉन्च हुआ 2012 दिसंबर में, उसके बाद से दिसंबर 2013 तक अगर 100 परसेंट तक इसने return दिया तो 10 रुपये का NAV से ये शुरू हुआ था, तो 100 परसेंट return देने का मतलब NAV कितना हो जाएगा, 20 रुपये हो जाएगा। यानी दिसंबर 2013 में इनका NAV का रेट 20 रुपये हो जाएगा। और अभी भी हमारे पास इसके लॉन्च होने से अगर आप देखेंगे तो दो महीने का समय बाकी है। और मान लीजिए इसने फिर भी बहुत अच्छा return दिया और फिर से इसका NAV जब ये लॉन्च हो रहा है फरवरी 2014, 2014 की मैं बात कर रहा हूँ, फरवरी में मान लीजिए इसका NAV पच्चीस रुपया हो गया और अब ये शुरुआत करेगा तो इसका NAV कितना होगा, दस रुपया होगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मान लीजिए कि उसके बाद अगर हम लोग ये मान लें कि ये फंड बहुत अच्छा return दे, देता चला गया, मान लीजिए कि ये अगले फाइनेंशियल ईयर में यानी जब ये लॉन्च हो जा रहे हैं उसके बाद की बात मैं बता रहा हूँ, ये मान लीजिए कि हंड्रेड परसेंट का return दिया और ये मान लीजिए कि बीस परसेंट का return दिया, तो अगले साल यानी 2015 में इसका NAV कितना हो जाएगा, इसका NAV हो जाएगा पचास रुपये का और इसका ये बीस परसेंट दे रहा है तो दस का बीस परसेंट निकालेंगे तो पंद्रह, माफ़ कीजिएगा दो रुपये आएगा, दस का बीस परसेंट दो रुपये आएगा, यानी इसका NAV कितना हो जाएगा, बारह रुपया हो जाएगा। अब मान लीजिए कि अगले साल फिर इसने return अच्छा दिया, इसने मान लीजिए कि पचास परसेंट का return दिया, तो पचास का पचास परसेंट निकालेंगे तो पच्चीस रुपये आएगा। अब इसका NAV अगले साल यानी 2016 में जाकर के पचहत्तर रुपये का हो जाएगा और मान लीजिए कि इसने मान लीजिए तीस परसेंट का return दिया तो बारह का तीस परसेंट निकालेंगे तो बारह तिया छत्तीस हो जाएगा, यानी तीन दशमलव छः, यानी इसका NAV पंद्रह दशमलव छः रुपये का हो जाएगा। इसी प्रकार से मान लीजिए कि अब यहाँ पर देखिए, अब इसके बाद मान लीजिए अगर रेट बराबर return देने लगे तो भी यहाँ पर बेस वैल्यू जो है वो ऑलरेडी बढ़ चुकी है और यहाँ पर बेस वैल्यू कम है। अगर बराबर भी return दे, जैसे मान लीजिए अगले साल मैं मान रहा हूँ कि दोनों दस परसेंट पॉजिटिव return दे रहे हैं, तो अब इसमें कितना बढ़ोतर बढ़ोतरी होगा, इस बेस रेट का दस परसेंट बढ़ेगा, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव, तो पचहत्तर अभी है और सात बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बयासी दशमलव पाँच, और इसमें दस परसेंट का बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा, एक दशमलव पाँच छः ही केवल बढ़ेगा, यानी सोलह सत्रह दशमलव एक के करीब आ जाएगा, सत्रह दशमलव एक। देखिए दोनों में दस परसेंट का ही इजाफा हुआ अगले फाइनेंशियल ईयर में। एक में यहाँ पर NAV में कितना बढ़ोतरी हो रहा है, साढ़े सात पर, साढ़े सात रुपये का, और इसमें कितने का हो रहा है, एक दशमलव पाँच छः रुपये का। यहाँ से आप समझ पाएंगे कि जब शुरुआती में शुरुआती दिनों में जब लॉन्च हो रहा है, अगर आपको ज़्यादा return देखने को मिल जाए तो आपका NAV का रेट ऑटोमेटिक ऊपर चला जाएगा, और ऊपर जाएगा तो आगे अगर बराबर भी return दे रहा है, दस परसेंट दोनों बराबर भी return दे रहे हैं, तो एक सात, साढ़े सात रुपये बढ़ जा रहा है NAV में और दूसरा आपका सिर्फ डेढ़ रुपये ही बढ़ रहा है। इसी वजह से इतना बड़ा गैप देखने को मिलता है। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। ये तो उन दो mutual fund की बात हो रही है जिनके लॉन्च डेट में एक साल दो साल का गैप है। अगर आपके मन में सवाल आए कि मान लीजिए दोनों का लॉन्च डेट भी सेम हो तो तब कैसे होगा? मान लीजिए कि दोनों लॉन्च डेट सेम है और दोनों दस रुपये पर लॉन्च होते हैं, हो रहे हैं। अब कोई भी mutual fund कितना return देगी ये कैसे तय होता है? वो उस mutual fund का जो पोर्टफोलियो है उसमें जो स्टॉक्स हैं उस पर डिपेंड करेगा कि वो कौन सा return देगा, कैसा return देगा। क्योंकि एक ही कैटेगरी में अगर आप देखेंगे तो मिड कैप कैटेगरी में ही कोई सत्तर परसेंट का भी return दे देता है, कोई आपको तीस परसेंट का return देता है। तो आखिर ये इतना बड़ा गैप क्यों आ रहा है? जो उन्होंने अपने पोर्टफोलियो में स्टॉक सेलेक्ट कर रखे हैं उनके परफॉर्मेंस के हिसाब से आपका return तय होता है। ठीक है, जो पोर्टफोलियो में, अगर पोर्टफोलियो में ऐसा स्टॉक है जो कि मोमेंटम में है, जो चल रहा है, तो आपको अच्छा return बना करके देगा वो mutual fund. और कोई एक ऐसा पोर्टफोलियो किसी एक पर्टिकुलर एएमसी का जिसके पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक हैं जो कि चल नहीं रहे हैं लेकिन फंडामेंटल उनका स्ट्रांग है, वो भविष्य में जाकर के चल सकते हैं, तो आज वो return नहीं बना करके दे रहा लेकिन बाद में जाकर के return बना करके देगा, तो जाहिर सी बात है उसका अगर आप देखेंगे तो return उसका कम आएगा क्योंकि उसके पोर्टफोलियो में जो स्टॉक्स हैं वो नहीं चल रहे हैं। तो इसी प्रकार से मान लीजिए लॉन्च डेट भी सेम हो गया, उसके बावजूद भी ये mutual fund है, इसमें ऐसे स्टॉक्स थे जो कि अच्छा return दे रहे थे। मान लीजिए इसने सौ परसेंट का return दे दिया, ये ऐसा था जिसने मान लीजिए दस ही परसेंट का return दिया। हालांकि ये चीज़ें हाइपोथेटिकल मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को सिर्फ समझने के पर्पज से ही लीजिएगा। तो अगले फाइनेंशियल ईयर में इसका return देखेंगे, जो NAV देखेंगे वो कितना हो जाएगा, बीस रुपया का हो जाएगा और इसका NAV ग्यारह रुपया का होगा, जबकि दोनों सेम डेट पे लॉन्च हुआ था। उसके बाद से मान लीजिए इसने पचास परसेंट का return दिया, इसने मान लीजिए कि तीस परसेंट का return दिया अगले फाइनेंशियल ईयर में, तो इसका पचास परसेंट निकाल देंगे तो तीस रुपये का NAV हो जाएगा और इसका ग्यारह तिया तैंतीस और चौदह दशमलव तीन तीन का इसका NAV हो जाएगा। उसके बाद से मान लीजिए अगले फाइनेंशियल ईयर में फिर से इसने सौ परसेंट का return दे दिया और मान लीजिए कि इसने पचास परसेंट का return दिया, तो तीस का सौ परसेंट निकाल देंगे तो तीस आएगा और इसमें जुड़ जाएगा तो ये साठ रुपये का NAV हो जाएगा और इसमें पचास परसेंट निकाल देंगे तो कितना हो जाएगा, सात रुपया और जुड़ जाएगा, सात दशमलव एक पाँच के करीब। तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा इक्कीस रुपया पचास पैसे के करीब। लेकिन मान लीजिए कि अब ये फंड return नहीं दे पा रहा है, मान लीजिए return नहीं दे पा रहा है, मान लीजिए ये अगले फाइनेंशियल ईयर में दस परसेंट का return दिया, ये बीस परसेंट का return दिया, तो ये दस परसेंट का देगा तो कितना हो जाएगा, आ, ये छाछठ रुपये का NAV हो जाएगा और ये बीस परसेंट का देगा तो इक्कीस दूनी बयालीस एक तैंतालीस हो जाएगा, यानी कि इसमें कितना हो जाएगा, चार रुपया तीन पैसा और जुड़ जाएगा, यानी पच्चीस और आठ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से मान लीजिए कि ये अगले साल भी दस परसेंट का return दिया और ये बीस परसेंट का return दिया, तो दस परसेंट का return देखेंगे तो छः दशमलव छः जुड़ेगा, यानी कि बहत्तर दशमलव छः हो जाएगा और इसका NAV बीस परसेंट जोड़ेंगे तो पाँच और जुड़ जाएगा, पाँच दशमलव चार, यानी कि उनतीस तीस दशमलव माफ़ कीजिएगा, तीस दशमलव दो इसका रेट हो जाएगा। अब आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर return ये लगातार ज़्यादा दे रहा है पिछले दो साल से, फिर भी इसका NAV का रेट ज़्यादा ही चल रहा है। ज़्यादा क्यों चल रहा है? ज़्यादा इसलिए चल रहा है कि ये बेस प्राइस ऑलरेडी इसका बढ़ा हुआ था और उस पर हमें return देखना है, और इसका बेस प्राइस ऑलरेडी कम था, उस पर हमें return देखना है। तो इस तरीके से चीज़ें डिसाइड होती हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। यानी कि हमारा return देखिए, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर return हमें इस फाइनेंशियल ईयर में 20% का मिल रहा है और इस एएमसी में हमें सिर्फ 10% का मिल रहा है, जबकि इसका NAV अगर आप देखेंगे तो भी इसका NAV से ज़्यादा है। यहाँ पर भी इस फाइनेंशियल ईयर में देखिए 20% ज़्यादा return मिला और इसका केवल 10% मिला, फिर भी इसका NAV इससे कम है। तो कहने का मतलब यह है कि NAV ज़्यादा हो या फिर कम हो, उसका return से कोई भी लेना देना है ही नहीं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि जो NAV है वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। मान लीजिए टोटल एवीएम ही बड़ा हो गया तो उस कंडीशन में इसका NAV बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ये श्योर है कि इसका NAV बढ़ेगा। मान लीजिए कि अब जैसे टोटल एवीएम की अगर मैं बात करूं, आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, इनका टोटल एवीएम जो है वो 35,209 करोड़ का है और इनका एवीएम देखिए मात्र 18,000 करोड़ का है, जबकि इनके बीच में डबल एवीएम का अंतर है। तो आपने NAV का जो फॉर्मूला देखा था, total AUM minus liabilities divided by number of unit. अब एवीएम ज़्यादा जिसका होगा, जाहिर सी बात है NAV तो उसका बढ़ेगा ही बढ़ेगा। इसका एवीएम ज़्यादा है तो जाहिर सी बात है इसका NAV बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो एवीएम, एवीएम जो होता है और जो NAV होता है उस पर हमारा return डिपेंड नहीं करता है, कतई भी उस पर हमारा return जो है वो डिपेंड नहीं करता है। मैंने आपको प्रूफ के साथ दिखा दिया कि इसका NAV बड़ा है, फिर भी ये return जो है वो पिछड़ जाता है मोतीलाल ओसवाल से। आप return देख लीजिए, इसका NAV पैंतालीस सौ अस्सी रुपये का था और इसका NAV मात्र एक सौ तेईस रुपये का था, जबकि return के मामले में देख लीजिए एक साल, तीन साल, पाँच साल के फ्रेम में ये मोतीलाल ओसवाल से कहीं पीछे चल रहा है, मोतीलाल ओसवाल का ज़्यादा है। तो NAV पर और टोटल एवीएम पर आपका return, return जो है वो डिपेंड नहीं करता है। return जो है वो डिपेंड करता है कि पर्टिकुलर उस एएमसी के द्वारा किस स्टॉक्स में पैसा इन्वेस्ट किया गया है। अगर वो स्टॉक चल रहे होंगे तो आपको वो एएमसी का mutual fund जिसका, अ, NAV का रेट कम है वो आपको ज़्यादा return भी बना करके दे सकता है। और अगर कोई एक ऐसा mutual fund जिसमें NAV का रेट ज़्यादा है लेकिन उसके स्टॉक्स नहीं चल रहे हैं तो वो आपको return कम बना करके देगा। टोटली डिपेंड करता है कि स्टॉक सिलेक्शन पर कि कैसा स्टॉक सिलेक्शन है पर्टिकुलर उस एएमसी का। अगर वो स्टॉक्स मोमेंटम में होंगे तो return आपको मिलेगा और अगर मोमेंटम में नहीं होंगे तो return आपको नहीं मिलेगा। NAV पर या फिर टोटल एयूएम पर return डिपेंड नहीं करता है। उम्मीद करता हूं आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। बावजूद इसके अगर आपका कोई प्रश्न रह जाता है तो comment के माध्यम से पूछ सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा, मेरा एफर्ट कैसा लगा, comment के माध्यम से जरूर बताइएगा। और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।